हेलो गाइस स्वागत करते हैं आप सभी लोग को और एक नई वीडियो में तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं जियो धन धन 50 डेज यार फाइबर ओफर लेकर आचुका हूँ आप सभी लोग के लिए इसके जो बेनिफिट क्या है और यह इसका जो लाग जो है आप लोग किस तरीक से उठा पाएंगे अगर आप लोग जियो एर फाइबर ले चुके है या फिर जियो एर फाइबर बुक करने वाले है तो आप लोग के लिए जो यह प्लैन जो है बहुत ही ज़दा मतलब अच्छा है बहुत ही खुश खबरी है इसमे जो है आप लोग को 50 डेज के जो है एक्ष्ट्रा जो है व जो भी जयो सिम यूज़ कर रहे है वो जयो मूबल 5G मूपायल होना परेगा , ठीक है ? मानलीजये आप लोग एक जयो SIM यूज़ कर रहे है वह 5G में चल रहा है वह SIMकट मानलीजये आपने booking किया है ठीक है आपने google e- excusing किया है लेकिन उसका जो है installation नहीं हुआ है और आप booking करने बले है अभी 5G चल रहा है आपके mobile में जियो sim का लेकिन आप जो है एर फैबर का अभी booking करेंगे 16 तरिक से ये start हुआ है ठीक है आज 16 मार्ज से ये start हो रहा है लेकिन इसका कितना दिन तक रहेगा उसका मुझे पता नहीं लेकिन मैं आप लोग को बता देता हुँ कि 16 तरिक मतलब आप जियो एर फैबर का booking कर चुके है और आप जो है booking करेंगे आपका अभी तक installation नहीं हुआ है तो आप लोग को क्या benefit मिलेगा 50 days का जो है 6 महिना मिलेगा उसके बाद आप लोग को extra 50 days दिया जाएगा यह जो है जियो धन्दनादन ओफार में आप लोग यह फैबर अगर लगाते है तो अगर मानलीजिये आपने पहले ही booking किया है और आपने आपका जो installation हो गया है तो आप लोग को 15 days का ओफार मिलेगा मानलीजिये आप लोग का 6 महिना प्लैन लिया है उसमें आप लोग 15 days extra मिलेगा लेकिन अभी तक अगर आप लोग का कोई भी installation नहीं हुआ है आपने booking करके रखा है वो अभी installation होगा थोड़ी दिन में या फिर आप लोग अभी booking करेंगे तो आप लोग के लिए काफी फायदामत है आप लोग जो है automatically 50 days का जो ओफार है extra 50 days आप लोग देख सकते हो यार पहेबर में ये जो है काफी जदा अच्छा benefit दिया गया है जियो धंदनादन ओफार जो की 2016 में जब launch हुआ था जियो तब भी जो ये जियो धंदनादन ओफार आया था और आप भी जियो धंदनादन ओफार आया है लेकिन मान लिजिये अगर आप लोग के पास या टेल सीम है बोडापोन सीम है वो जो है उससे जो है आप लोग ने booking किया है कही कही में 14 days लगता है जब आप लोग का sim port होके जियो हो जाएगा उस वो number उसके बाद आप लोग को 14 days जो है जियो sim card या फिर 10 days जो है जियो sim card चलाना परेगा 5G में वो भी 5G में चलाना परेगा ठीक है तब जाकर आप लोग booking करते हो ठीक है तब जो ही तो भी जो है आप लोग जो है ये 50 days के धनादन ओफर जो है इसके जो मजा जो है ले सकते हो ठीक है आप port करते समय अगर booking करते हो ठ 5G mobile में यूज़ करते हो तब भी आप लोग को 50 days offer मिल जाएगा तो मुझे उम्मीद है कि मैंने आपको बताया यह अच्छे तरीके से समझ गये होंगे अगर आप लोग का कुछ doubt है मन में कोई सवाल है तो आप लोग नीचे comment में comment box में जाएगे वहाँ पर अच्छे तरके से question कीजिए मैं आप लोग का अच्छे से reply करूँगा तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आप लोग को यह वीडियो पसंद आया है एक लाइक जरूर करना चैनल में ना है तो परी चैनल को subscribe करना मिलते हैं नेक्ष वीडियो में तब तक लिए goodbye and take care